हेलो दोस्तों कैसे आप सब महिंद्रा ने 2024 के स्टार्टिंग में ही महिंद्रा सुपरो प्रोफि ट्रक एक्सल सी एंजी में ओर डीजल में लॉंच कर दिया है तो अभी जो आप सामने गाड़ी देख रहे हैं यह सी एंजी वेरियंट है इसमें क्या-क्या फीचर एड किये है वह आपको सारी चीजे इसी वीडियो के माध्यम से पता चलेंगी अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आईए कबर गाड़ी को देख लेते हैं आपको महिंद्रा को लोगो मिल जाएगा ब्लैक ग्रेल के साथ रैप अराउंड हैड लैं इंडिगेटर फोग लैंप का स्पेस भी दिया गया है आप फोग लैंप एसे स्रीज में आप लगवा सकते हैं आपकी कंडेक्टर साइड में सुपर प्रोफिट ट्रक की अपकी यहां पर पैजिंग मिल जाएगी और आपकी ड्राइवर साइड में सी एंजी की पैजिंग आपको बड़ा सा गलास मिल जाएगा ट्यूल वाइपर के साथ यह राइट साइड से व्यू है आपको डॉर्स पे एक्सल की बैजिंग मिल जाएगी इसमें सींजी ड्यू और और सुपर प्रफिट ट्रक के जो डैकल से वह आपको मिल जाएगे यह आपको दोनों साइड में मिलेंगे राइट और लेफ्ट दोनों साइड में दोर के साथ में ही आपको ट्रन इंडिकेटर भी मिल जाएगा और सिंगल साइड ही आप यहां से लोग कर सकते हैं टायर की मैं बात करूँ तो इसमें आपको 13 इंची टायर मिलेंगे, यह C8 के टायर है, और जो वील कवर हैं वो आप असे सिरीज में इसमें आप लगवा सकते हैं, यह रियर से व्यू रहेगा, यहापे आपको महिद्रा की बैजिंग मिल जाएगी, और साथ में ही C&G की बैजिंग मिल जाएगी, यह नमबर प्रेट आप यहापे लगवा सकते हैं, आपको डूल सेंसर मिल जाएगे, बैक सेंसर, स्पेर वील आपको यहाँ पे पीछे ही मिलेगा, यह कंडेक्टर साइड से व्यू है, यहाँ पे भी आपको सुपरो प्रोफिट ट्रक एक्सल, C&G डियो की बैजिंग मिल जाएगी, इस साइड आप लोग जो है डोर अंदर से ही कर सकते हैं, बाहर से इसमें यहाँ पे, ओ आपी तक जो सुपरो C&G डियो जो पहले आती है, उसमें आपको 12 इंची टायर मिलते थे, इसमें 13 इंची टायर है, यह राइट शाइड में आपको एम डोन की बैटरी मिल जाएगी, अगर लीप स्प्रिंग की बात करूँ तो फ्रंट्स में आपको 8 और रियर में आपको 6 लीप स्प्रिंग मिल जाएगे, यह रियर में आपको C&G यहाँ से आप फिल करवा सकते हैं, इसमें जो C&G के सलेंडर हैं, वो इसमें आपको 3 मिलेंगे, इसमें जो टोटल C&G है, वो करीबन आपको 18.9 केजी, इसमें C&G के सलेंडर है, लीटर की में बात करूँ तो करीबन इसमें 105 लीटर C&G वो इसमें आ जाएगी, ये रियर्स में जो है, आपके यहाँ पे, आपको दिख रहे होंगे, दो सिलेंडर एक साइड में है, और रियर्स में एक सिलेंडर एक्स्टा, इसमें अड़ करती है, कंडेक्टर साइड में आपको, जो पांच लीटर का इसमें आपको फ्यूल टैंक मिल जाएगा, जो कंपनी कलेम करती है कि एक बार आप सारी चीज़े जब अफ्यूल करवा लोगा, तो करीबन 500 किलोमेटर आप आराम से गाड़ी को चला सकते हैं, इंजन की हीटिंग कागो बोक्स या कैबिन में ना जाए, इसके लिए ऐलुमीनियम टाइप के यहां पर सेफटी चत्दर लगा रखी है, आईए बर गाड़ी को अंदर से देख लेते हैं, यह इंटिरियर है अंदर से, आपको राइट साइड में ही सी इन जी और पैट्रोल का जो अपसन हो मिल जाएगा, और है हाई बीम और लो बीम का उपसन मिल जाएगा, यह आपको डिजिटल कलस्टर इसमें आपको मिल जाएगा जिसमें आपको सारी चीजें देखने को कितना फ्यूल हैें, हेंड-ед या जो मेर्जेंशी अलर्ट हैро है, वह सारे आपको इसमें आपको ट्रिप होगा रख सारी चीजें आपको इसमें दिक चाहेंगी, जब आप ओन करते हैं तो CNG और पैट्रोल किस पर अभी गाड़ी चल रही है वो आपको देखी एजली आपको इसमें दिख जाएगा अभी यह CNG पर है और जब ब्लू लाइट ओन होती तो वो पैट्रोल का उफशन होता है आपको इसमें पार्किंग का है नीचे आपको म्यूजिक का प्रोविजन दिया गया है 12 वोल्ट का आपको मोबैल चार्जिंग पॉइंट दिया गया है लोकेवल गलो बॉक्स भी मिल जाएगा उसके साथ ही आपको यहां पर स्पेस काफी मिल जाएगा सनलाइट प्रोटेक्शन आपको ड्राइवर साइड में मिलेगा अपको स्लाइडिंग विंडो मिल जाएगी पीछे इलर सीट वेल्ट मिलेगी आप यहां से आप रिखलाइन और डिकलाइन और यह से अवह फोल्ड हो जाएगी ड्राइवर और कंडेक्टर दोनों सइड शीटे हैं जो फोल्डेबल है क्योंकि जो इंजन है वो सीट के नीचे ही दिया गया है दोनों सीटों के नीचे ही यहां से देखिए आप इजली आप इसको उपन करके और सीटों को जो भी मतलों इंजन का जो भी काम होगा वो यहां से दोनों सीट कोलने को बात यह देखिए यह इंजन हो गए आपका इंजन की मैं बात करूँ तो 909 CC का इंजन है करीबन 27 होस पाउर आपको मिल जाएगी टोर्क की मैं बात करूँ तो 60 NM का इसमें आपको टोर्क मिलेगा यहां पर बीच में आपको हैंडब्रेक मिल जाएगा वो यह दो बैल्ट्स लगी हैं जिससे आप ड्राइवर और कंडेक्टर सीट को आप इसली होल्ड कर सकते हैं ताकि इंजन का जो भी काम है वो आप आराम से हो जाए माइलेज की अगर मैं बात करूँ तो करीबन आपको 27.88 km पर केजी की इसमें आपको माइलेज मिल जाएगी और गाड़ी की वारंटी की बात करूँ तो 3 साल 80,000 km की गाड़ी की वारंटी में रहेगी यह आपको केबिन में ही फाइर एक जगिस्टर मिल जाएगा और गेर इसमें अभी 5 कर दी हैं फैले 4 गेर आते थे अब आपको इसमें 5 गेर मिल जाएंगे 5 प्लस मेरी वर्श केबिन में लैग स्पेस काफिज आपको कारगो बोक्स को इसमें बढ़ा दिया गया है इसमें आपको 8.2 फिट का कारगो बोक्स की जो है लंबाई मिलेगी 5 फिट की इसकी चोड़ाए रहेगी और 1 फिट इसकी हाइट रहेगी इसमें आपका एक काफी चीज अच्छी की गई है कि इसमें जो है जब समान रखते हैं तो उसमें 41 mm की आपको ऐइट है वो कम रहेगी सुप्रो संजी जो पहले आती थी अस elbow कि कि जब आप समान रखते है तो में एजी आप उसमें उतार सकते हैं और इसमें आप रख सकते हैं इसमें फ्रंट में डिस्क ब्रेक है और रेर में आपको ड्रम ब्रेक मिलेंगे और इसका जो वील बेस है वो बढ़ा दिया गया है ग्राउंड क्लियरेंस है इसका 208 mm और शीटिंग के एपेश्टी इसमें ड्राइवर प्लस वन की ही है जो टोप स्पीड रहेगी गाड़ी की वो 70 km पर आवर रहेगी कलर्स की मैं बात करूँ तो आपको इसमें तीन कलर मिलेंगे ब्लू वाइट और रेड यह जो सामने कलर है यह ब्लू है यह जो एक नया कलर है वो आया है भी इसमें कार्गो बोक्स का जैसे मैंने बताया है ती कार्गो बोक्स पहले साठे साथ फिट का आता था अब 8.2 फिट इसकी लंबाई कर दी है चोड़ाई पांच फिट इसमें अभी है गाड़ी की प्राइस की मैं बात करूँ तो इसका जो एक्शो रूम प्राइस है छे लाग पिर वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो इस गाड़ी में आपको क्या अच्छा लगा वो भी आप कमेंट्स करके मुझे बताईए और क्या इसमें महिंद्रा से आप चाहते हो भी कुछ इसमें चेंज किया जाए वो भी आप कमेंट्स करेंजी